भारत को फ्रांस से पहला रफाल लड़ाको विमान मिल गया है रक्षामंत्री राधना सिंग ने कल फ्रांस में इसे ग्रहन किया रक्षामंत्री ने इस मौके पर शस्त्र पूजा कर कहा रफाल वायुच्छेत्र में भारत की ताकत को तेजी से बढ़ाएगा प्रदान मंत्री निरंद मोदी ने कल द्वारिका में आवजित दशारा का एरकम में शामिल होकर बुराई के प्रतीक रावण के पुतले का किया दहन उन्होंने देश्वासियों से अपील की कि अपने अंदर के रावण को खत्म करे तब ही उत्सों को सही मायने में मनाय जा सक राश्टी स्वम सेवक संग के प्रमुक सरसंग चालक मोहन भागवत ने नागपुर में कल विजया दश्मी के मौके पर शल्त्र पूजा की इस मौके पर संग के बैंड ने प्रसुती दी विजया दश्वी परपर गोरक पूर में राम लीला मैदान में मुक्ह मंत्री और गोरक शनात पीठा दूशर योग्या दितनात ने नात परंपरा के नुसार राम, सीता, लेश्मर को तिलक लगाया और विदिविधान से पूजा कर आर्टी की केंद्र मंत्री प्रकाश जावडेकर ने कहा कि बुद्ध जीवियों और कलाकारों की खिलाफ राजद्रोख के मुकद्मे के लिए विपक्षद्वारा मोधी सरकार को जिम्मदार ठहराना पूरी तरह से गलत और जूटी बात है इस मामले का भाजपा या किंद्र सरकार से कोई लेना देना नहीं दिपावली से पहले बैंका और बड़ोदा ने ग्राहकों को ब्यासदर चोथाई फिजदी कम कर दी है ब्यासदर में कटाथी से होम लोन, आटो लोन समिछ सभी रिटेल लोन सस्ते हो जाएंगे इसके बाद अब रेपो रेट 5.5 पर आ गई है सहरन पूर्थाना तेवबंद शेतर में भाजपा किसान मुर्चा के पूर जिलाउपा धर्षी के बड़े भाई चौधरियाश पाल की कल बदमाशों ने गोली मार कर हत्या कर दी बजार होने करन पूरे इलाके में अफराद तफरी मच गई लोगों ने सूजबूच से एक बड़ी घटना को होने से बचा लिया फतेपुर जिले में बिंदुकी कस्बे में दशेहरा महत्सो का एरकम में किंद्र राज्यमंत्री साथवी निरेजन जोती हुई सम्मलित दशेहरा महत्सो से पहले किंद्र राज्यमंत्री फतेपुर के रानिपुर गाउंपूर रागविंद्र सिंग के परजनों से मिलकर शोक सम्वेदना प्रगट की बाराबंकी के दशेहरा बाकी डेड़ सो वर्ष पुरानी रामडीला इस साल भी अलगी अंतास में दिखी प्राचीन रामडीला में इस बार भगवान राम और रावण का जूद्ध हाइड्रोलिक मंच और नैमिश के तीरों से हुआ जिसके बाद 40 फुट उचे रावण के पुतले का दहन हुआ हमिरपूर के प्रेट ग्राउड में 40 फुट उचे रावण तथा 30 फुट उचे मेगनाद का वद रात 12 बजे के बाद किया गया हमिरपूर में दशहरे परों में कौमी एक्ताई की मिसाल भी देखने को मिली यहां सभी धर्मों के लोग रावण बद को देखने के लिए आते हैं सोनफद रुदिले के नगरीव ग्रामी डेंचलों में विजे दश्मी का तेवहार धूमधाम के साथ संपन सबसे बड़ा अकर्शन चोपन इस्थित रेलवे राम नीला मैदान था जहां लगबग 80 फिट उचे चलाएमान रावण के पुतले का दहन किया गया अयुद्धा की मिली अगवान फिराम ने अहंकारी रावण का वदकर विजे पता का फैराई बुराई पर अच्छाई की जीत का पर दशहरे पर तीन तलाग पीड़ित महिलाओं ने रावण दहन किया महिलाओं ने रावण दहन के मादम से समाज से बहु विवाब, फत्वा वगहलेले हुनसा जैसी बुराईयों को समाप्त करने का संदेश दिया थाईलेंड में आयोजीत पेंचक सिलाट ओपन अंतराश्टी चैंपेंशिप में भारत देश का प्रतिनिजित्टों करते हुए आजमगल के खिलाडी सूरज श्रवास्तों ने जबर्दस प्रदर्शन करते हुए कांसे फदक जीत कर भारत का परचम लहराया